Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं चूहा भगाने का एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ जिसे यूज़ करते ही एक बार में ही सारे चूहे घर से बाहर भाग जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। कई बार घर में चूहे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जिस वजह से आप देखेंगे घर के हर कोने से बदबू आती है, क्योंकि चूहा घर में गंदगी बहुत करते हैं तो जिस वजह से बदबू आती है। अगर मिट्टी का घर है तो इस तरह से छोटे-छोटे बिल बना देते हैं, देखने में अच्छा नहीं लगता है और इस बिल में कीड़े मकोड़े छुपने के भी डर रहते हैं। तो इसलिए चूहा को ज़रूर घर से बाहर भगाना चाहिए। अगर हम मेडिसिन यूज़ करते हैं, मेडिसिन देते हैं तो चूहा कई बार घर के बाहर भागने के बजाय घर के अंदर ही छुप जाती है और मर जाती है। फिर हमें हर कोने की सफाई करनी होती है, नहीं तो फिर बदबू देगी। तो इसलिए आप देसी नुस्खा को अगर यूज़ करते हैं तो चूहा मरेंगे नहीं, बस घर के बाहर भाग जाएंगे। तो आज जो मैं रेमेडी शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही यूज़फुल है और घर में ही जो चीज़ें हैं उसी से हम बनाएंगे। तो आपको लेना है चावल। आप चावल, गेहूं या दाल कुछ भी ले सकते हैं। चूहा को आप देखेंगे ज़्यादातर गेहूं या गेहूं का आटा, चावल, दाल ये सब खाते हुए उन्हें बहुत अच्छा लगता है। तो आप इनमें से कोई भी चीज़ ले सकते हैं। तो मैं चावल ले रही हूँ। दो चम्मच जितना आप चावल लीजिए और उसमें आधे चम्मच मिर्च पाउडर डालना है। आप कोई भी मिर्च ले सकते हैं, जैसे हरी मिर्च को ही कूट के रख लीजिए या फिर साबुत लाल मिर्च को कूट के आप डाल लीजिए। थोड़ा तीखी होना चाहिए। अब इसमें रखेंगे पाउडर। तो आप कोई भी पाउडर ले सकते हैं, जैसे घमौरी वाली होती है तो वो कम यूज़ होती है, तो आप वो भी ले सकते हैं, बस खुशबूदार होना चाहिए। तो मैं पॉन्स रख रही हूँ, एक चम्मच जितना हम इसमें रखेंगे। और अब रखेंगे इसमें डिटॉल। डिटॉल साबुन भी रखेंगे और डिटॉल भी रखेंगे। आपके पास अगर डिटॉल साबुन नहीं है तो आप कोई भी साबुन ले सकते हैं जो खुशबूदार हो, जिसकी स्मेल बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो, तो आप वो ले सकते हैं। तो मैं साबुन को थोड़ा सा ग्रेट करके रख रही हूँ और फिर रखूँगी आधे ढक्कन जितना डिटॉल और इसको मिक्स कर लेंगे। चावल में जो हम पाउडर रखे हैं, मिर्च पाउडर रखे हैं, इन दोनों चीज़ों की कोटिंग होनी चाहिए चावल के ऊपर या फिर गेहूं दाल जो भी रख रहे हैं उसके ऊपर। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी भी रख सकते हैं, गीला नहीं करना है ज़्यादा, बस ये सारी जो चीज़ें हम रखे हैं वो चावल के ऊपर कोट हो जाए, बस उतना रखना है। और इन सब सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम लेंगे न्यूज़पेपर है तो न्यूज़पेपर ले लीजिए, नहीं तो टिश्यू पेपर के छोटे-छोटे टुकड़े बना के और उसके ऊपर इस हम सॉल्यूशन को रखेंगे और इसको अच्छे से हम रैप कर लेंगे। जैसे छोटी-छोटी पुड़िया बनाते हैं ना, वैसे हम बना लेंगे। और अब इसका यूज़ कैसे करेंगे ये मैं आगे बताती हूँ। तो मैं दो टिप शेयर करने वाली हूँ आपको चूहा भगाने का। आप दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आपको जो आसान लगे आप वो बना लीजिए। तो टिश्यू पेपर में मैं इन सारी सॉल्यूशन को रख देती हूँ। एक एक चम्मच हम रखेंगे और रखने के बाद इसे मैं फोल्ड कर देती हूँ अच्छे से। और चलिए अब दूसरा मैं रेमेडी बताती हूँ जो उसे कैसे बनाना है। तो ले लेना है 1 चम्मच जितना आटा, आपको जितना बनाना है उसके हिसाब से लीजिएगा, पर 1 चम्मच में हो जाएगी। तो 1 चम्मच गेहूं का आटा ले लीजिए, या फिर आप चावल का आटा, मक्के का आटा, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो आटा ले सकते हैं। इसमें रखेंगे हम थोड़ा सा मिर्च पाउडर जिससे कि ये तीखा बन सके, और थोड़ा सा डिटॉल और पानी डाल के एक कड़क डो तैयार करेंगे। जैसे रोटी के लिए डो तैयार करते हैं वैसे ही, ज़्यादा ना हार्ड होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होने चाहिए। इसको हम अच्छे से मसल के गूंद लेंगे। इसकी जो स्मेल है, आटा या चावल गेहूं चूहे को बहुत पसंद आती है खाना, तो वो खाने के लिए इसको आएगा। लेकिन इसमें हम डिटॉल डाले हैं और मिर्च पाउडर डालेंगे तो जैसे ही ये खाने के लिए चूहा आएगी इसको खा के ही भागेगी, उसे बेचैनी होगी और फिर खा के वो बाहर की तरफ भागेगी। जब आप इस रेमेडी का बार-बार इस्तेमाल करेंगे तो फिर चूहा आप देखेंगे कि एक भी घर में नहीं रहेगा। तो आप जिस भी कोने में आपको चूहा ज़्यादा नज़र आती है आप इस गोली को रख दीजिए। जहाँ पे आप मसाले रखते हैं या फिर राशन की चीज़ें रखते हैं, चावल आटा रखते हैं, वहाँ पे आप रख दीजिए। गैस सिलेंडर के नीचे, गैस स्टोव के नीचे, बर्तन जहाँ रखते हैं उन सब जगह पे आप एक छोटी-छोटी गोलियाँ इस तरह से बना के रख लीजिए। और फ्रिज के नीचे भी रख सकते हैं, ड्रेसिंग हो गया, बेड हो गए तो बेड के नीचे भी आप रख दीजिए। जहाँ पे भी आपको चूहा ज़्यादा नज़र आती है वहाँ पे इस तरह से आप रख सकते हैं। और जो हम पुड़िया बनाए हैं चावल का, उसका हम क्या करेंगे कि जहाँ पे आप जैसे बेड में भी आप कई बार देखेंगे कि अगर बाय मिस्टेक हम बेड खोलते हैं कोई सामान निकालने के लिए और चूहा उसमें घुस जाती है, मिलती नहीं है, छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, तो आप इस पुड़िया को रख देंगे तो वो तुरंत भागेंगे उसकी स्मेल से, क्योंकि इसमें मिर्च पाउडर रखे हैं और साथ में डिटॉल भी रखे हैं, साबुन रखे हैं, तो इन सब की स्मेल से उन्हें दिक्कत होगी और वो भागेंगे। आप कबट में भी इसको रख सकते हैं, इससे किसी तरह का आपको कपड़ों का कोई नुकसान नहीं होने वाला है। कई बार दीवार में कबट बने रहते हैं जिसमें, अ, नहीं लगी रहती है गेट, तो ये ओपन ही रहता है, तो उसमें भी हम कपड़े रख देते हैं और पर्दे लगा देते हैं। पर ओपन होने की वजह से एक डर रहता है कि कहीं चूहा कपड़ों को ख़राब ना कर दे, तो इस तरह से पुड़िया बना बना के आप जगह पे रख देंगे तो ओपन में भी कपड़ा रहेगा तो भी चूहा आसपास नहीं आएगी। ये बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन है। आपके घर में अगर चूहे हैं तो आप एक बार इस रेमेडी को बना के ज़रूर ट्राई करके देखिए, सारे ही चूहे घर से बाहर भाग जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ आज के टिप्स आपको पसंद आए होंगे। पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। Bye bye, take care.